नमस्कार दोस्तों, मैं प्रतिसी रिवास तब जिंदेगी में सफलता सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होती है और सफलता को प्राप्त करने के लिए हमेशा अपनी कोशिशे करते ही रहते हैं चाहे मैं लड़का हो, लड़की हो, महिला हो या फिर पुरुश हो वह अपनी कोशिशे इसलिए करते रहते हैं ताकि उन्हें आगे जाके कोई न कोई सफलता मिले और हमने अकसर देखा भी है, हमारे माता पिता भी यही कहते है कि आप चब तक अपनी कारे को सही तरीके से नहीं करोगे या फिर पूर्ट तरीके से नहीं करोगे तो आपको सफलता कैसे बिल सकती है यदि आप सफलता चाते हैं तो उसकी लिए सबसे अच्छा है कि आपको मेहनत करनी ही होगी मेहनत सबसे ज़्यादा जरूरी है और इमानदारी से यदि आप मेहनत करते हैं उसका नतीजा जर्दी ही आपको मिल जाता है लेकिन आप इमानदारी से कारेकर भी रहे हैं और फिर भी आपको सफलता नहीं मिल रही है तो उसकी लिए कुछ उपाय है यदि आप पुराणों के अनुसार देखते हैं तो उसमें कुछ ऐसी हो पाय है आप यदि उनुसार पाय को करते हैं तो आपको सफलता सरूर मिलेगी नमबर एक भगवान विष्टू भगवान विष्टू की अरात्ना करना सबसे माने बर माना जाता है यदि आप चाहते हैं कि आपको सफलता मिले और सफलता प्राप्त करने के लिए आप अपनी उमीदे पूरी करना चाहते हैं तो उसके लिए भगवान विष्टू सबसे जादर सरूरी है तो आप भगवान विष्टू की अरात्ना कीजिए और यदि आप सच्चे मन से पूझा करते हैं तो आप भगवान विश्णू की अनुकमबाच जरूर पा सकते हैं ध्यान रखें कि आप पहले इस्तनान करें पहले खुद को मन को पवित्र करें उसके बाद ही भगवान विश्णू की अलादना करें नमबर दो आपने अकसर सुना होगा एकादसी व्रत के बारे में एकादसी व्रत हमेशा खास माना चाता है और एकादसी व्रत पर नियम भी है यदि आप सच्छे मन से एकादसी का व्रत रखते हैं तो आपको सफलता अवस्यम लेगी आप चाहते हैं कि आपको सफलता मिले तो उसके लिए सबसे ज़रूरी है कि आप एकादसी के व्रत की सही विदी और सही पूजन करने का तरीका पता होना चाहिए यदि आप सही तरीके से विदी के अनुसार पूजा करते हैं तो उससे आपका एकादसी व्रत भी पूरा हो जाएगा और आप जिस चीज़ की सफलता के लिए एकादसी व्रत कर रहे हैं वह भी आपका कारेंट पूरा हो जाएगा यदि आप चाहते हैं कि एकादसी का व्रत रखना तो उसके लिए आप अपने घर के आसपास और अपने माहुर को ठीक कीजिए आपके घर में मास या फिर सराप का कोई भी सेवन नहीं कर सकता है एकादसी व्रत में ये खास माना जाता है और एकादसी व्रत सबसे खास भी होता है सफलता प्राफ्ट करने के लिए नमबर तीन कि लोग उसमें कुछ ना कुछ डालते ही रहते हैं लेकिन आप तो पावदी लगा रखी है गंगर नदी को साफ करना सबसे ज़्यादा आपके ही हाथों में होता है यदि आप गंगर नदी को साफ रखना चाहते हैं उसके पानी का इस्तिमाल करना चाहते हैं और चाहते हैं कि आप गंगा नदी को हमेशा जैसा है वैसा ही देखें यानि कि पवित्र देखें तो उसके लिए आप शुरुबात अपनी तरफ से करें अगर आप शुरुबात खुद करते हैं तो इसमें सबसे ज़्यादा खास माना जाता है यदि आप गंगा नदी की पू उसे हमने अपसर देखा है कि तुलसी घर-घर में लगी होती है और घर में लगाने का यह मैद वो होता है कि भगवान विश्णो की सबसे ज़्यादा प्रतिमा के रूप में पूछने इस तुलसी है यदि आप तुलसी की पूजन करते हैं और नित्य प्रति दिन उठकर अपन में सफलता चाहिए वह भी आपको चल दी ही मिल जाती है तो यह उपाएश ज़रूर अपनाए और मेरी इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले जब तक के लिए मैं अपरे तिस रिवास्ता पाक से ज़ज़ते ती हूँ